हेलो my dear ones, आज इस वीडियो में मैं आपको ऐसी छह आदतों के बारे में बताने वाली हूँ। अगर आपके अंदर वो आदतें हैं तो आपको वो बहुत लो फील कराएंगी। इनमें से कोई भी आदत अगर आपके अंदर है तो उसे तुरंत छोड़ना ही आपका भला है। तो इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखेंगे क्योंकि ये वीडियो आपकी लाइफ को पॉजिटिवली चेंज कर देगा। वीडियो को शुरू करने से पहले आप ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। उसमें आपके कॉन्फिडेंस को बढ़ाने के लिए ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस, मेडिटेशन, अफर्मेशंस हैं, तो आप उन्हें ज़रूर करिएगा। Dear depression let's break up जो कि एक मास्टरपीस है, ज़रूर पढ़िए और पढ़ाइए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली आदत है सोशल आइसोलेशन। अगर आप अपने आप को सोसाइटी से अलग रखते हैं, मतलब आप किसी भी सोशल गैदरिंग में जाना अवॉइड करते हैं, लोगों से मिलने जुलने में आपको कंफर्ट नहीं होता और आप एफर्ट भी नहीं डालते हैं कि आप लोगों के साथ कंफर्टेबल हो जाएं। देखिए, हम सभी लोग सोशल एनिमल्स हैं। हम सभी लोग लोगों के बीच में हमेशा से रहते आए हैं। हम सेफ भी फील करते हैं। हम अपने घर में हो या कहीं पर वर्क प्लेस पर हो, हर जगह हम आसपास लोगों से ही घिरे रहते हैं। तो जब हमें लोगों के बीच ही रहना है तो लोगों के साथ कंफर्टेबल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन किसी भी इशू के चलते हुए, आपके कुछ पर्सनल बिलीफ के चलते हुए अगर आप अपने आप को सोशली आइसोलेट करते हैं तो इससे आपका कॉन्फिडेंस डाउन जाता है और इससे आपके कुछ और नेगेटिव थॉट प्रोसेस और कुछ रॉन्ग बिलीफ्स डेवलप होते हैं। और आप जब वक्त पड़ने पर आपको लोगों के बीच परफॉर्म करना होगा, अपने आप को प्रूव करना होगा, आगे बढ़ना होगा, टीम के साथ काम करना होगा, तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी। नो मैटर आपकी लाइफ में क्या प्रॉब्लम चल रहे हैं, आपका सोशल एक्सपीरियंस कैसा रहा, फिर भी आपको सोशली एक्टिव रहना चाहिए। आज लोग सोशली एक्टिव रहने का बहुत गलत मतलब निकाल रहे हैं। वो सोशल मीडिया पर हर समय एक्टिव रहते हैं, हर समय व्हाट्सएप पे मैसेज आते ही रिप्लाई करते हैं। तो ये गलत मतलब नहीं है। मतलब ये है कि जहाँ पर भी आपको लोगों से मिलने जुलने, इंटरेक्ट करने का, कुछ सीखने का मौका मिले तो ज़रूर सोशलाइजिंग कीजिए, क्योंकि ये आपके डेवलपमेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप देखिए, जब छोटा बच्चा होता है उसको भी दूसरों से मिक्सअप करने की ट्रेनिंग दी जाती है। एक छोटे बच्चे को भी उसकी मदर दूसरे लोगों की <clears throat> गोदी में देती है ताकि वो बच्चा और लोगों को भी पहचाने, उनके साथ कंफर्टेबल हो। आउटडोर एक्टिविटीज़ की कितनी इंपॉर्टेंस है, वो सब इसीलिए है ताकि आपकी सोशल लेवल पर अच्छी खासी ग्रोथ हो सके। दूसरी जो हैबिट है वो है सेल्फ क्रिटिसिज्म। अगर आपको खुद को क्रिटिसाइज़ करने की आदत है, अपने अंदर बहुत सारी कमियां ढूंढने की आदत है, तो आपको इस दुनिया में दूसरे किसी दुश्मन की कोई ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि आप ही अपने लिए काफ़ी हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपने आप को इतना क्रिटिसाइज़ करते हैं, आईने में भी देखेंगे तो अपनी शक्ल में कमियां निकालेंगे, कभी उनको अपनी हाइट से प्रॉब्लम होती है, कभी उनको अपने से कोई गलती हो गई है तो उसके लिए अपने लिए बहुत ही ज़्यादा हार्श हो जाएंगे, अपने आप को कुछ ना कुछ नेगेटिव डांटने डपटने लगेंगे। आप अगर अपने आप को बार बार रिजेक्ट करते रहेंगे तो आप अपने आप से डिस्कनेक्ट हो जाएंगे। आपको समझना है, सेल्फ क्रिटिसिज्म एक स्लो पॉइजन है जो आपको बिल्कुल बर्बाद कर देता है।
कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं होता, हर इंसान में कुछ ना कुछ कमियां लेकिन बहुत कुछ अच्छाइयाँ होती हैं। और जब हम अपनी अच्छाइयों के साथ साथ अपनी कमियों को भी स्वीकार लेते हैं तब जाकर हमारा जीवन संपूर्णता की ओर बढ़ता है। हाँ, अगर आपको अपने अंदर कुछ कमी लगती है तो उसको इम्प्रूव करने की सोचिए, लेकिन सिर्फ अपने आप को क्रिटिसाइज़ करते रहना, अपने अंदर हीन भावना भर लेना, अपने आप को अपॉर्चुनिटी से, लोगों से दूर कर लेना, ये बहुत ही ज़्यादा गलत आदत है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो बिल्कुल ही नाखुश होते हैं, कहीं ना कहीं किसी ना किसी लेवल पर अपने एफर्ट्स को नकारते रहते हैं। कभी कुछ अच्छा भी करते हैं तो उसको एक्नॉलेज नहीं करते, लेकिन अगर कोई गलती हो जाती है तो वो तो बस मानिए कि उनकी ज़िंदगी में तूफान आ गया। ये बहुत ही गलत आदत है, इसको आज ही छोड़ दीजिए। ऐसे ही कंपैरिजन, कंपैरिजन तो एक तो बचपन से ही हम लोगों का कंपैरिजन हो जाता है, है ना। देख वो कितना अच्छा है पढ़ने में, देख वो कितना सुंदर लगता है, वो ऐसे कपड़े पहनता है, उसके पास ये है वो है, पता नहीं किस किस बात पे ऐसे कंपैरिजन होता है। कभी हमारे सिबलिंग से, कभी कज़न से, कभी पड़ोसी के बच्चों से, कभी हमारे स्कूल के जो हमारे क्लासमेट्स होते हैं, हर एज में हर लेवल पे कहीं ना कहीं कोई ना कोई कंपैरिजन इतना हो जाता है कि हमारी ऐसी कंडीशनिंग हो जाती है कि हम खुद भी कंपेयर करने लगते हैं। लेकिन छोटी एज में तो हमारे बस में कुछ होता नहीं है, लेकिन जब हम बड़े हो जाते हैं तो ये हमारा जीवन है, हमारी जिम्मेदारी है और हमें कंपैरिजन करना बिल्कुल बंद कर देना चाहिए, क्योंकि हम सब इस दुनिया में एक अलग ही जर्नी पर हैं, हम सब यूनिक हैं और अपनी यूनिकनेस में हमें बहुत खुश होना चाहिए और अपने आप को एक्सेप्ट करना चाहिए। यहाँ पर अगर हम कंपैरिजन करने के चक्कर में लग जाएंगे तो हम अपने आप को दूसरों से नीचा, डिसएडवांटेजेस पोजीशन में देखते हैं, तो हमारे अंदर कॉन्फिडेंस कम होता है, हीन भावना होती है, ज़िंदगी के प्रति निराशा होती है। वहीं पर अगर हम दूसरों से कंपेयर कर कर अपने आप को बहुत ज़्यादा ऊंचा मानेंगे और बहुत ज़्यादा अपने अंदर सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स लेकर आ जाएंगे तो वो भी हमारे विनाश का कारण बनती है, क्योंकि जो इंसान अपने आप को हमेशा अकड़ में और दूसरों से ऊँचा रखता है उससे भी लोग दूर भागने लगते हैं और उसका झूठा घमंड, अकड़ जो उसके अंदर ईगो डेवलप हो जाती है उस कंपैरिजन की वजह से, वो उसको पीक पर लेकर भी जाएगी कहीं पर, लेकिन फिर वहाँ से गिरा भी देगी। तो कंपैरिजन किसी भी तरीके से करना जहाँ पर आप अपने आप को नीचा या ऊंचा समझ रहे हैं, बेकार ही होता है। आपको बस अपनी यूनिकनेस में बिलीव करना है। अगर आपको कभी कंपैरिजन करना है तो अपनी परफॉर्मेंस से कीजिए। आप देखिए कि आप पहले से कितना बेहतर हो रहे हैं। सिर्फ अपने आप से कंपैरिजन करना ही सही होता है। दूसरे लोगों से कंपैरिजन करना किसी ना किसी रूप में आपको दुख देगा ही देगा, इसलिए कंपैरिजन की आदत छोड़ दीजिए। सोसाइटी, सोसाइटियल ब्यूटी स्टैंडर्ड्स, भाई सोसाइटियल ब्यूटी स्टैंडर्ड्स में तो कोई फिट नहीं हो सकता, ना कोई लड़का फिट हो सकता, ना कोई लड़की फिट हो सकती। ज़िंदगी की पूरी, कहते हैं ना, तहस नहस हो जाएंगे जितने आप कमर्शियल्स या ब्यूटी स्टैंडर्ड्स देखते हैं, ब्यूटी पेजेंट्स देखते हैं, या you know like जिस तरीके से रिश्ते के टाइम पर ना लड़के लड़कियों को चुना जाता है, उन ब्यूटी स्टैंडर्ड्स में तो कोई भी फिट नहीं बैठ सकता। और उसकी वजह से इतना लोग अपनी ही शक्ल से, मतलब ऐसा रिसर्च भी बताती है कि हम सभी लोग सेल्फ हेटर्स होते हैं ना, हम क्योंकि अपने एक आपको जब एक क्राइटेरिया में आप फिट करने की कोशिश करेंगे तो आसानी से आप फिट तो हो नहीं पाएंगे, क्योंकि ये तो बड़ा बहुत बड़ा ट्रैप है, है ना, कॉस्मेटिक कंपनीज़ का और बहुत सारे इसके पीछे लोग हैं जो आपको कहीं ना कहीं वहाँ फिट करना चाहते हैं जहाँ पर फिट करना इम्पॉसिबल है। तो वो आपके लिए एक लाइफ टाइम स्ट्रगल दे देते हैं, आपको एक लाइफ टाइम जो है ना प्रॉब्लम का शिकार बना देते हैं कि आप उससे बाहर आ ही नहीं सकते। लेकिन जब भी हम अपने आप को किसी भी ब्यूटी स्टैंडर्ड्स में फ़िक्स करने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पर आप अपने आप से दूर होते चले जाते हैं। ये गलती करने से हमें बचना है, हमें समझना है हमारा रंग रूप जैसा भी है, हमें अपने आप को सुखा, पूरी तरीके से स्वीकारना है, क्योंकि गॉड ने हमें बहुत ही सोच समझ कर बनाया है और हमें किसी को दिखाने के लिए किसी भी स्टैंडर्ड में फिट होने की ज़रूरत नहीं है। आपको अगर अच्छे से रहने का, तैयार होने का शौक़ है, आप होइए, लेकिन यहाँ पर कि सिर्फ आपको एक स्टैंडर्ड को मैच करना है, आपको इस तरीके से प्रेजेंट करना अपने आप को एक मजबूरी है, तो वो गलत है। अब देखिए, मैं आपको बताती हूँ, मेरे को तैयार होने का बहुत शौक है, मैं रोज़ाना अच्छे से तैयार होती हूँ। मैं जब भी अपने वर्क प्लेस पर आती हूँ, अगर मुझे किसी दिन फीवर भी होता है तो उस दिन भी मैं अच्छे तरीके से तैयार होती हूँ, क्योंकि ये मेरे को कॉन्फिडेंस देता है। जब मैं अच्छे से तैयार होती हूँ तो मुझे बिल्कुल एहसास ही नहीं होता कि आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है और मेरी रिकवरी बहुत फास्ट होती है। लेकिन जब संडे आता है तो संडे को नो मेकअप डे होता है। मैं अगर मार्केट भी जा रही हूँ, कहीं पर भी जा रही हूँ और आप मुझे कहीं पर मिल जाएंगे तो आप मुझे नो मेकअप में देखेंगे और मुझे बिल्कुल भी, वो कहते हैं ना, मुझे घंटा फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई मुझे किस तरीके से देख रहा है, कि ये मेकअप के साथ ऐसी लगती है, बिना मेकअप के साथ ऐसी लगती है, कुछ नहीं, क्योंकि मेरे दिमाग में किसी के स्टैंडर्ड्स में फिट होना नहीं है। ये कम्प्लीटली मेरी चॉइस है, मेरे पास फ्रीडम है कि मुझे कब कैसे रहना है। तो जब आप इस तरीके का कॉन्फिडेंस गेन कर लेते हैं तो वहाँ पर आपके ऊपर से बर्डन हट जाता है और आपकी ज़िंदगी बहुत ही ज़्यादा खुशनुमा बन जाती है। लेकिन लोग ऐसे, आपने बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ को भी देखा होगा, जब उनको कोई भी बिना मेकअप के कैप्चर करना चाहते हैं तो अपना मुंह ढक के ऐसे चले जाते हैं, जैसे कि बिना मेकअप के उन्हें कोई देख ही नहीं सकता है। बहुत सारे एक्ट्रेसेस की वीडियो देख लीजिए आप, उनको जब भी ऐसा होता है ना, वो कहीं पर स्पॉट कर रही हैं और मेकअप में नहीं है, तो बहुत सारी हीरोइंस को आपने देखा होगा मुंह छुपा कर इस तरीके से भाग लेती हैं। क्यों? क्योंकि उनको वो सोसाइटियल ब्यूटी स्टैंडर्ड्स में फिट होना होता है। आज मेकअप करके नहीं निकली है तो वो अंदर से इन्फीरियर फील कर रही है कि कैसी इमेज जा रही है। तो ये सब क्या है, बर्डन क्रिएट करता है, आप फ्रीली अपनी ज़िंदगी जी ही नहीं सकते हैं। तो इस तरीके के स्टैंडर्ड से नमस्ते कर लीजिए, बस दूर ही रहिए।
Not challenging yourself. जो बंदा अपने आप को कभी चैलेंज ही नहीं करता, अपनी पावर्स को एक्सटेंड ही नहीं करता है, उसका क्या ही कुछ बेहतर होगा। हमें हमेशा अपने आप को कुछ चैलेंज देना चाहिए, कुछ नया सीखने का, कुछ भी हो सकता है वो चैलेंज। सपोज़ कीजिए आप कोई एक्सरसाइजेस करते हैं और कोई एक्सरसाइज आप नहीं कर पाते हैं, तो अपने आपको चैलेंज दीजिए, धीरे धीरे अपनी कैपेसिटी को बढ़ाइए। सपोज़ कीजिए आपके अंदर कोई स्किल्स ऐड करनी है, अभी आपको लग रहा है कि आपको वो चीज़ नहीं आती है, लेकिन आप सीख कर उसे ऐड ऑन कर सकते हैं। जब आप अपने आप को छोटे छोटे से चैलेंज देते हैं, चाहे वो चैलेंजेस कोई भी हो, कोई गोल, गोल अचीव करने के हों, कुछ नया सीखने के हों, या कहीं पर कुछ एडवेंचर ट्राई करने के हों, कुछ भी हो सकते हैं। जब आप अपने आप को चैलेंज करते हैं तो आपके अंदर आपकी जो स्ट्रेंथ्स हैं वो बढ़ती हैं, आपकी पावर एक्सपैंड होती है, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है, आपको ज़िंदगी जीने का मज़ा आता है। क्योंकि लाइफ में कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ हमें बेहतर करते रहना चाहिए, क्योंकि ज़िंदगी बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही है। अगर हम कदम से कदम नहीं मिलाएंगे तो हम पीछे हो जाएंगे। लेकिन याद रहे, इतना भी तेज़ नहीं चलना है कि धड़ाम देने गिर जाएं। स्पीड अपने काबू में होनी चाहिए। ऐसे ही ओवर अपोलोजाइजिंग, बहुत ही ज़्यादा सॉरी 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 माफ़ी मांगते रहना, ये लो कॉन्फिडेंस की निशानी होती है। जहाँ पर आपसे कुछ गलती हो गई है जाने अनजाने, वहाँ पर आप ज़रूर सॉरी कहिए, क्योंकि इससे आप बड़े होते हैं। क्योंकि जो इंसान अपनी गलतियों को एक्सेप्ट करके, स्वीकार करके दूसरे से क्षमा मांग सकता है, क्षमा कर सकता है, वो हमेशा बड़ा ही इंसान होता है। लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा छोटी-छोटी बातों पर गिल्टी फील करना, सॉरी फील करना, ये सब क्या है, ये आपकी बेकदरी कर देता है। लोग आपका मजाक उड़ाते हैं, वो ये आपकी सज्जनता नहीं देखते हैं, आपका मजाक उड़ाते हैं। तो जहाँ पर ज़रूरी हो वहीं पर इस तरीके से आप अपने आप को झुकाइए, बिना मतलब सिर्फ दूसरे को खुश करने के लिए है या हर समय कॉम्प्रोमाइज़ करना और दूसरा आपको छोड़ के ना जाए, इसके लिए आप सॉरी फील करते रहते हैं, तो ये आपके सेल्फ एस्टीम की धज्जियाँ उड़ाने जैसा है और इसको करना बंद कर दीजिए। तो आज मैंने बताया आपको ऐसी छः आदतों के बारे में, अगर आप उन्हें छोड़ देंगे तो आपकी ज़िंदगी बेहतरीन बन जाएगी। इनमें से कोई भी आदत तो तुरंत छोड़ दीजिए। ये वीडियो सबके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि हम सब साथ में मिलकर ग्रो करेंगे, तभी तो असली खुशहाली आएगी। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आप अपना खास ख्याल रखिएगा।